आम आदमी पार्टी ने पेट्रोल, डीजल, घरेलू गैस ईंधन की कीमतों में वृद्धि के खिलाफ चमोर्शी में आंदोलन शुरू किया। आम आदमी पार्टी के तालुका अध्यक्ष के नेतृत्व में पेट्रोल पंपों और गैस एजेंसियों के सामने ईंधन दरों में वृद्धि के खिलाफ आंदोलन किया गया। देश के पांच राज्यों के चुनावों के बाद से पेट्रोल, डीजल और गैस की कीमतें आसमान छू रही है, जबकि मोदी सरकार का कहना है कि पेट्रोल डीजल की कीमतों में बढ़ोतरी हमारे साथ में नहीं है, बल्कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमत पर आधारित है। ऐसे में पांच राज्यों के चुनाव से पहले केंद्र सरकार पेट्रोल के रेट दस रुपए कम करेगी और पूरे चुनाव तक पेट्रोल के रेट नहीं बढ़ाएगी, लेकिन चुनाव के बाद सौ रुपए पेट्रोल का रेट होगा, दस बारह दिनों में बढ़कर एक सौ बीस रुपए हो गया। कुल मिलाकर जब ईंधन की कीमतें बढ़ती हैं तो परिवहन अधिक महंगा हो जाता है और इसी तरह बाजार में सभी वस्तुओं की कीमतों में वृद्धि होती है, जिसका खामियाजा केवल गरीब और मध्यम वर्ग को उठाना पड़ता है। 2014 से पहले पेट्रोल, डीजल या एलपीजी के दाम 20-25 पैसे तक बढ़ जाने पर भी बीजेपी सड़कों पर आंदोलन करती थी। मध्यम अवधि में कच्चे तेल की कीमतें 30-35 प्रति बैरल के बहुत निचले स्तर तक गिर गई, लेकिन भारत में पेट्रोल, डीजल, गैस सिलेंडर की कीमतें इतनी नीचे नहीं गई, उल्टे दाम आसमान छू रहे हैं। आज पेट्रोल 121, डीजल 105 और गैस सिलेंडर 1001 पर पहुंच गया है। मजबूर लोग गैस बंद कर चूल्हे पर खाना बनाने को मजबूर है। चमोर्शी में आम आदमी पार्टी की शाखा ने आज महंगाई के खिलाफ धरना दिया ताकि गरीब लोगों की आवाज मोदी सरकार तक पहुंचे। आज मुख्य रूप से तख्तियों के माध्यम से पेट्रोल, डीजल, गैस सिलेंडरों के मूल्य पर केंद्र और राज्य सरकारें कितना टैक्स लगा रही है, इसके आंकड़े के साथ साथ 2014 से पहले ईंधन की कीमतों में बढ़ोतरी के खिलाफ मोदी जी का भाषण और उसके बाद भी पेट्रोल, डीजल, गैस सिलेंडर भाषणों की क्लिप बाजार में चलाई गई, जो इस बारे में बात कर रही थी कि कीमतें कम हुई है या नहीं। महंगाई और सरकार के खिलाफ नारे लगे, कुछ जगहों पर महंगाई की चॉकलेट बांटी गई। सवाल यह है कि मोदी पेट्रोल डीजल को जीएसटी के दायरे में कब लाएंगे, क्योंकि इसमें कोई शक नहीं है कि केंद्र और राज्य सरकारें जीएसटी लागू होने तक लोगों को लूटती रहेगी। इसलिए मोदी जी अब ईंधन की कीमतों में वृद्धि के बारे में बात क्यों नहीं कर रहे हैं? स्मृति ईरानी क्यों आंदोलन नहीं कर रही है? मोदी जी मुद्रास्फीति को तेज क्यों नहीं कर रहे हैं? जैसे विभिन्न प्रश्न आज के आंदोलन के माध्यम से उठाए गए थे। इस अवसर पर आम आदमी पार्टी के तालुका अध्यक्ष सुखसागर एम जादे, युवा आयोजक धनराज कुसराम, प्रशांत कुसराम, केंद्रीय मंत्री देवीदास उराडे, सुरेश जमपालवार, पंकज देशमुख, पल्लवी कोटंगले, पदाधिकारी और कार्यकर्ता उपस्थित थे। चमोर्शी से INBCN NEWS के लिए बबन वडेट्टीवार की रिपोर्ट।